Hello friend, welcome back to Dhanu.R kitchen. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे हैं, जहां हैं खुश हैं। तो आज हम लेके आए हैं बहुत ही स्वादिष्ट छोला की रेसिपी। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना तो आसान है ही है। इसे हम कई तरह से बनाते हैं, हर जगह पे ये अलग-अलग तरीक़ों से बनाई जाती है। तो चलिए हम बहुत आसान तरीके से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। छोला बनाने के लिए यहाँ पे एक कप चने को मैंने रात भर भिगो के रखा था। आप किसी भी टाइम इसे छः सात घंटे के लिए भिगो के रख सकते हैं। चने को पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया। अब हम इसके लिए एक कुकर लेंगे। कुकर में मैंने सारे छोले को डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी, साथ ही इसमें डाल देंगे एक बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता, एक इंच यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। साथ ही इसमें डाल देंगे नमक। थोड़ा सा यहाँ पे नमक यूज करेंगे, बाकी का नमक हम छोला बनाने के टाइम यूज करेंगे। अब ढक्कन को लगाते हुए गैस पे रख के हम इसे छः से सात सीटी आने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे छः से सात सीटी कुकर में आ गई है और कुकर का प्रेशर भी रिलीज़ हो गया है। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि छोला हमारा अच्छे से पक गया है कि नहीं पक गया। तो छोला हमारा यहाँ छः सात सीटी में अच्छे से पक गया है। तो अब इसमें से हम खड़े मसाले को बाहर निकाल लेंगे। अगर छः सात सीटी में आपका छोला नहीं पका है तो एक दो सीटी लगा के और इसे पका ले। तो हम छोले के लिए मसाले तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक जार। अब इसमें डालेंगे हम दो प्याज कट करके, चार मैंने यहाँ पे मिर्ची यूज की। आप अपने हिसाब से मिर्ची कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक इंच यहाँ पे अदरक का टुकड़ा डाल, साथ ही इसमें हम डालेंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ और इसमें तीन बड़े टमाटर कट करके डाल देंगे। अब इसे बंद करके एक दरदरा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा महीन पेस्ट बना के तैयार नहीं करेंगे। तो मसाला यहाँ पे हो गया है हमारा तैयार। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे गैस पे मीडियम आंच पे एक कढ़ाई लेंगे। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल के गर्म होने पे आधा चम्मच यहाँ पे डाल देंगे हींग, आधा चम्मच यहाँ पे जीरा डाल देंगे। जीरा हो जाने पर यहाँ पे डालेंगे हम जो मसाला पीस के रखे हैं। अब मसाले को चलाते हुए अच्छे से हम भून लेंगे। यहाँ पे मसाला हमारा भुन गया है। तो अब हम डालेंगे कुछ और मसाले। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच इसमें डाल देंगे छोला मसाला। साथ ही इसमें चटपटा टेस्ट के लिए आधा चम्मच यहाँ पे हम आमचूर पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें डालेंगे गरम मसाला, एक चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे। इन सभी मसालों को चलाते हुए हम अच्छे से भून लेंगे। मेरी वीडियो पूरी देखने के बाद अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर। हमारे यहाँ अच्छे से भुन गए हैं और इससे ऑयल रिलीज़ होने लगा। तो अब हम इसमें पके हुए छोले को डाल देंगे। छोले को डालकर मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा चना मैंने पहले उसी में से निकाल लिया था, उसको अच्छे से मैश कर लिया, उसको भी इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए अच्छे से मसालों के साथ भून लेंगे। छोले को मसाले के साथ अच्छे से भून लिया है, उसमें अच्छे से कोटिंग भी आ गई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी।
साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक। नमक ध्यानपूर्वक डालें क्योंकि नमक हम छोले को पकाते हुए भी डाल चुके हैं। अब हम इसको ढक के लगभग पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे पाँच मिनट हो गया और छोला हमारा अच्छे से पक के तैयार हो गया है। छोला हमारा बन के तैयार हो गया है। तो चलिए हम गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर देंगे और उसमें ऊपर से डालेंगे ढेर सारी हरी धनिया। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।